हाँ जी, तो स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट वीडियो में। जैसे कि आप सभी क्लास टेंथ वाले विद्यार्थियों को पता होना चाहिए कि जो फिजिक्स और केमिस्ट्री का जितना भी chapter wise objective one liner बन जाने वाला था, पूरा का पूरा चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव मैं समाप्त कर चुका हूँ। अब जो ये सेशन है ये बायोलॉजी का है, यानी ये बायोलॉजी का पूरा chapter wise objective one liner question चलेगा। उसके बाद से ये भी समाप्त होने के बाद वैकल्पिक, यानी कि वैकल्पिक में क्या होगा, चार ऑप्शन दिए जाएंगे जिसमें से आपको एक का सही उत्तर करना होगा। आप अगर कमेंट करें तो लाइव के थ्रू करा दिया जाएगा, या अगर आप कमेंट करते हैं कि नहीं सर इसको अपलोडेड वीडियो में ही छोड़ दीजिए, हम लोग को जब मन करेगा तब हम लोग देख लेंगे, तो नो प्रॉब्लम, कोई बात नहीं है। आप सभी क्लास टेंथ वाले विद्यार्थियों को वैसे भी आपके गार्जियन मोबाइल देते नहीं हैं, जिसका कारण है कि मतलब आप लोग लाइव में नहीं जुड़ पाते हैं, तो कोई प्रॉब्लम नहीं। आप लोग जैसे कमेंट करेंगे कि सर हम लोग को अपलोडेड वीडियो ही चाहिए, आप अपलोड कर दीजिए, हम लोग जब मन करेगा, ठीक है ना, पापा जी शाम को काम करके आएंगे तो मैं पापा जी से मोबाइल लेकर के मैं पूरा का पूरा आपका वीडियो देख लूँगा। तो इस तरीके से अगर आपकी भावना है, अगर इस तरीके का आपकी राय है, तो कोई बात नहीं है, ये बात सर आप लोग के लिए ये भी करने के लिए तैयार है। मतलब कुल मिला जुला करके क्लास टेंथ का साइंस जो है ना, उसका आपको ऑब्जेक्टिव का टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि वन लाइनर के बाद वैकल्पिक जो होगा वो या तो लाइव के थ्रू होगा या आपकी राय के हिसाब से आप जो है ना अपलोड हम वीडियो कर देंगे। तो चलिए आज के जो बायोलॉजी का पहला लेसन है उससे जितना भी ऑब्जेक्टिव बन जाने वाला है पूरा का पूरा वन लाइनर ऑब्जेक्टिव आपके दिमाग में मैं फिट कर देने वाला हूँ। आपको इसको हल्के में नहीं लेना है। क्यों नहीं लेना है? क्योंकि देखिए मैं एक चीज़ बता रहा हूँ, होता क्या है ना कि वन लाइनर क्वेश्चन के साथ बहुत सारे विद्यार्थी जो है ना वो सोचते हैं कि ये वन लाइनर है यार, ऑब्जेक्टिव वैकल्पिक रहता तो ठीक रहता। लेकिन मैं सच कहूँ तो वन लाइनर जो है ना उसको मतलब अच्छे तरीके से अगर दिमाग में आप फिट कर लेते हैं ना, तो मुझे लगता है कि किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी, कोई समस्या नहीं होगी। आप ऑप्शन देखते ही फट दे लगा कर चले आएंगे। क्वेश्चन और आंसर में मान के चलिए कि चार को वैकल्पिक है, तो आंसर तो वही होगा जो हम वन लाइनर में करा रहे हैं, ठीक है ना। इससे क्या होता है ना कि समय की बचत होती है। देखिए पहला प्रश्न क्या है आपके स्क्रीन पर है, थोड़ा सा देख लीजिएगा, मैं इसको थोड़ा सा हटा दूँ। हाँ, पहला प्रश्न है वो सारी क्रियाएं जो हमारे शरीर के अनुरक्षण का कार्य करती है कहलाती है। अच्छा सोचिए कि वे सारी क्रियाएं, ठीक है ना, वे सारी क्रियाएं जो हमारे शरीर के माने कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन करने का काम करती है, यानी हमारे शरीर का नियंत्रण अनुरक्षण करने का कार्य करती है, वो क्या कहलाती है? life process कहलाती है, जैव प्रक्रम कहलाती है। क्योंकि जैव प्रक्रम का अगर आपसे क्वेश्चन पूछ दे दो नंबर के लिए कि जैव प्रक्रम क्या कहलाती है, तो आप कह सकते हैं वे सारी क्रिया जो हमारे शरीर के लिए अनुरक्षण का कार्य करती है और जो जिंदा रहने के लिए मुख्य रूप से जरूरी होता है। जैसे कि मान के चलिए खाना, ठीक है ना, खाना खाने के बाद मान के चलिए, देखिए श्वसन, पोषण और उत्सर्जन, ये तीन चीज़ें हैं ना जो जैव प्रक्रम के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभदायक और यूज़फुल साबित होता है। मान के चलिए कि जैव प्रक्रम के बारे में अगर आपसे ऑब्जेक्टिव ना पूछ करके आपसे दो नंबर का सवाल पूछ दे कि जैव प्रक्रम किसे कहते हैं, तो आप क्या जवाब देंगे? यही क्वेश्चन हुआ जो हम क्वेश्चन के रूप में बनाए हैं ना, इसी का आप आंसर के रूप में लिख सकते हैं। वही सारी क्रियाएं जो हमारे शरीर के अनुरक्षण का कार्य करता है और जो जिंदा रहने के लिए मुख्य रूप से जरूरी है, जैसे श्वसन, पोषण, उत्सर्जन, ठीक है ना, ये बातें हो गई। चलिए अब अगला है प्रश्न, वैसे जीव जो स्वयं ही भोजन को बनाते हैं तथा स्वयं ही संश्लेषित कर लेते हैं, क्या कहलाते हैं भाई? तो भाई जो भोजन स्वयं को बनाकर स्वयं संश्लेषित कर लेते हैं उसे हम लोग क्या कहते हैं? ऑटोट्रॉफ कहते हैं, यानी स्वपोषी कहते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि ये बातें आपको समझ में आ गई, ठीक है ना। अब ये स्वपोषी का उदाहरण क्या हो सकता है? पौधा हो सकता है, हरे पेड़ पौधे हो सकते हैं, ठीक है ना, जिसमें हरा रंग वर्णक पाया जाता है, जिसमें फोटोसिंथेसिस की घटना होती है, ठीक है। अब बात करते हैं कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया किसमें होती है। अच्छा देखिए, मैंने फोटोसिंथेसिस के बारे में अभी डिस्कस कर रहा था। सबसे पहला बात यह है कि प्रकाश संश्लेषण किसे कहते हैं। भाई प्रकाश संश्लेषण एक प्रोसेस का नाम है। क्या है भाई? एक प्रोसेस का नाम है, जिस प्रोसेस के माध्यम से पौधे अपना भोजन तैयार करते हैं और तैयार करके वो भोजन को संश्लेषित करके, यानी कि हम लोग क्या करते हैं, भोजन अपने भाषा में क्या करते हैं, हम लोग खाते हैं, पचाते हैं और उसके बाद से उत्सर्जित कर देते हैं वेस्ट मटेरियल को। उसी तरीके से पौधे भी क्या करते हैं, प्रकाश संश्लेषण की विधि द्वारा, ठीक है ना, प्रकाश संश्लेषण की विधि द्वारा वो क्या करते हैं, अपना भोजन को तैयार करते हैं और खुद को संश्लेषित करते हैं, वृद्धि और विकास करते हैं। लेकिन ये प्रकाश संश्लेषण की घटना आखिर होती कहाँ है, ये प्रोसेस कहाँ होती है? तो ये पत्तियों में होती है। ये कहाँ होती है बाबू? ये पत्तियों में होती है। इस बात को दिमाग में बैठा लीजिएगा। और आपको सही जानकारी के लिए एक बात बता दूँ कि बायोलॉजी में जो पहला लेसन होता है ना, उससे बहुत ज़्यादा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन उठाता है। जिस तरीके से केमिस्ट्री से देखिए, हर साल आप देखिएगा सबसे ज़्यादा केमिस्ट्री के पहला लेसन से, फिजिक्स के पहला लेसन से और बायोलॉजी के पहला लेसन एकदम दबा के क्वेश्चन उठाता है, ठीक है ना। तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। अच्छा देखिए, जो आप लोग का सेंटअप टेस्ट या मंथली टेस्ट जो हो रहा होगा एग्जाम जो आपके स्कूल में, तो आप थोड़ा सा मिलाइएगा इस बात को, ठीक है ना। सबसे ज़्यादा इधर उधर की क्वेश्चन दे रहा है, ठीक है, लेकिन आपको थोड़ा सा झलक दिखाई दे रहा होगा कि सबसे ज़्यादा फिजिक्स का क्वेश्चन पूछ रहा है, बट ऐसा नहीं है। आप जब एग्जाम देने के लिए फाइनल जाओगे ना, तो सबसे ज़्यादा केमिस्ट्री और बायोलॉजी से देखने को मिलेगा। इस समय फिजिक्स को रोक देगा थोड़ा देर के लिए, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि फिजिक्स का नहीं पूछेगा, पूछेगा, बेशक पूछेगा, लेकिन उतना नहीं पूछेगा जितना कि अभी सेंटअप में पूछ रहा है, और जैसे कि आपको थोड़ा सा बरगलाने की कोशिश कर रहा है, ठीक है ना। तो आपको भ्रामित होने की ज़रूरत नहीं है। सबसे ज़्यादा केमिस्ट्री और बायोलॉजी को पूरा का पूरा प्रिपेयर करके जाइएगा। फिजिक्स का कर लीजिएगा, फिजिक्स का जरूर कीजिएगा, क्योंकि भाई जाहिर सी बात है कि आप लोग तैयारी करें, बिहार टॉप करना है, तो बेहतर करने के लिए आप लोगों को तो सारे जो है ना मुख्य बिंदुओं पर ध्यान रखना होगा, ठीक है। तो ये बातें समझ में आएगी कि प्रोसेस जो होती है प्रकाश संश्लेषण की, फोटोसिंथेसिस की जो घटना होती है वो पौधे के पत्तियों में होती है, ठीक है ना। अब आइए बात करते हैं आमाशय से कौन सा रस का स्राव होता है। आमाशय से कौन सा रस का, तो जठर रस, और इस जठर रस को क्या कहते हैं, एच सी एल यानी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, ठीक है ना। यहाँ देखिए पत्तियाँ हरी होती हैं, क्यों होती है भाई? तो अभी मैंने थोड़ी देर पहले कहा कि क्लोरोफिल के कारण। क्लोरोफिल एक हरा रंग वर्णक है जिसके द्वारा प्रकाश संश्लेषण की घटना होना संभव होता है। अब आइए अगला जो प्रश्न है वो छः नंबर, अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण होता है, ठीक है ना। तो कि, किसके द्वारा? कूटपाद के द्वारा। और मनुष्य में भोजन का <laughs> अंतर्ग्रहण किसके द्वारा होता है भाई? तो मुख के द्वारा, मुख के द्वारा, ठीक है ना, बक्कल कैविटी के द्वारा, ठीक है ना। तो हम लोग का जिस तरह मुंह होता है ना, उसी तरीके से अमीबा का भी क्या होता है, मुँह होता है, और उस मुँह को हम लोग क्या कहते हैं, कूटपाद कहते हैं। और इसी कूटपाद के माध्यम से जो है ना, जो अवशेष पदार्थ होता है ना, इसी कूटपाद के माध्यम से फिर बाहर भी निकलता है, यानी कि इसका अंतर्ग्रहण और बहिष्करण इसी कूटपाद के माध्यम से होता है, ठीक है ना। मानव शरीर का सबसे बड़ा उत्सर्जी अंग कौन सा होता है? तो भाई वो किडनी होता है, ठीक है ना। अगर किडनी खराब, तो समझिए कि इंसान ख़त्म, ठीक है। आइए बात करते हैं पौधों में गैसों का आदान प्रदान किसके द्वारा होता है भाई, रंध्रों के द्वारा। देखो ये पत्तियाँ जो होती है ना, तो इस पत्तियों में क्या होती है, यहाँ पर देखिए छोटा छोटा छिद्र होता है, ठीक है ना। इन छोटे छोटे छिद्र को ही स्टोमेटल क्राइटेरिया बोलते हैं, यानी बोलते हैं स्टोमाटा कहते हैं, यानी रंध्र कहते हैं। और इन इन्हीं रंध्र यानी इन्हीं छिद्र को रंध्र कहते हैं, और इन्हीं रंध्रों के द्वारा क्या होता है, गैसों का आदान प्रदान होता है, ठीक है ना। ऑक्सी ऑक्सीजन का निकलना, कार्बन डाइऑक्साइड का ग्रहण होना, यही सब होता है, ठीक है ना। अब यहाँ पर आइए देखते हैं, बात करते हैं पौधे जो है अपना भोजन किस रूप में ग्रहण करते हैं भाई, तो सिंपल कार्बोहाइड्रेट के रूप में ग्रहण करते हैं, ठीक है ना। उसके बाद से क्या करते हैं वो, मतलब तरह तरह के विटामिन को और वसा को क्रिएट कर देते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आइए, कार्बोहाइड्रेट का रासायनिक सूत्र क्या होता है भाई, सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स। ये तो एक केमिस्ट्रियल समझिए तो केमिस्ट्रियन फार्मूला हो गया, बट don't mind please कि कार्बोहाइड्रेट का रासायनिक सूत्र बायोलॉजी में भी पूछ देता है, ठीक है ना। तो कार्बोहाइड्रेट का, ठीक है ना, क्या याद करेंगे। अच्छा देखिए इसको ग्लूकोज भी कहते हैं, इसको आपको देखिए क्वेश्चन को घुमा सकता है, ठीक है ना, क्वेश्चन को क्या कर सकता है, घुमा सकता है। कार्बोहाइड्रेट का रासायनिक सूत्र पूछ सकता है तो सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स होता है, या आपसे पूछ सकता है बताइए, मान के चलिए पिछले बार एग्जाम में क्या पूछा था कि कार्बोहाइड्रेट का रासायनिक सूत्र क्या, उसके पहले वाला में पूछा था कि ग्लूकोज का रासायनिक सूत्र क्या। अब बच्चे ग्लूकोज का याद करके गए थे, कार्बोहाइड्रेट का याद करके नहीं गए थे, उसको पता ही नहीं था कि ग्लूकोज और कार्बोहाइड्रेट एक जैसा होता है, ठीक है ना। तो ग्लूकोज का ये या कार्बोहाइड्रेट का ये नो प्रॉब्लम, ठीक है ना। कुल मिला जुला करके दोनों का रासायनिक सूत्र सेम ही होता है, ठीक है ना। बस क्वेश्चन हर साल बदल बदल करके, इस बार अगर कार्बोहाइड्रेट पूछ दिया था अगले साल पूछ देगा ग्लूकोज, ग्लूकोज पूछ दिया था अगले साल पूछेगा कार्बोहाइड्रेट। ये बहुत ही ज़्यादा मस्ट भी भी आई, इसको मस्ट भी भी आई समझ लेना, ये क्वेश्चन पूछता ही पूछता है, ठीक है। अगला प्रश्न, वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड कितना प्रतिशत है, तो भाई ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री परसेंट, ठीक है ना। अब आइए यहाँ पर देखते हैं अगला प्रश्न, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है, तो यकृत ग्रंथि, ठीक है ना। उसके बाद से अगला जो प्रश्न है, मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी है, तो पिनियल ग्रंथि है, ठीक है। सबसे छोटी ग्रंथि और सबसे बड़ी ग्रंथि क्या है, थोड़ा कमेंट करके बताइएगा, कमेंट कीजिए जल्दी फटाफट। अब चलिए मैं बता ही दे रहा हूँ, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत ग्रंथि है, ठीक है ना। अब आइए चौदह नंबर, मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका कौन सी है, तो भाई तंत्रिका कोशिका। अच्छा देखिए आपसे बहुत सारे जो है ना एग्जाम में ऐसा पूछ देता है, मानव शरीर की सबसे लंबी और सबसे बड़ी कोशिका, दोनों में अंतर रहता है। ये एक लंबाई की दृष्टि से है और एक बड़ा इस तरीके से, मान के चलिए गोलाकार में, अच्छा मान के चलिए कि अंडाकार में हो, अच्छा लंबाई के हिसाब से हो, तो एक क्या होता है ना, तो एक मान के चलिए इस तरह लंबाई से, यानी लंबी कोशिका पूछ रहा है, एक बड़ी कोशिका पूछता है जो गोलाकार के हिसाब से होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए मान के चलिए कि सबसे लंबी कोशिका पूछा है तो तंत्रिका कोशिका हो जाए, और सबसे बड़ी कोशिका पूछता है तो क्या बताते हैं, अंडाणु बताते हैं। मानव मानव अंडाणु माने फीमेल अंडाणु होता है, ठीक है ना। और सबसे लंबी सोचिए तो वो हो गया तंत्रिका कोशिका, और सबसे छोटी कोशिका शुक्राणु हो गया, ठीक है। अब आइए बात करते हैं पौधों में जल का परिवहन कौन कराता है भाई, तो जाइलम ऊतक के द्वारा। अच्छा, इसका ट्रिक क्या है याद करने का, ट्रिक ये है जाइलम। तो देखिए जाइलम जो है ना, जाइलम जैसे ही जाइलम लिखा है ना तो जाइलम जल की तरह महसूस हो रहा है, ऐसा जाइलम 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 जैसे बार बार कहेंगे ना तो आपको ऐसा लगेगा कि मैं जल ही कह रहा हूँ, ठीक है ना। तो जाइलम से जल याद कीजिएगा और जल से जाइलम याद कीजिएगा। जाइलम ऊतक के द्वारा, ठीक है ना, जल का परिवहन पौधों के अंदर होता है। उसके बाद से अगला जो प्रश्न है आपके स्क्रीन पर कि पौधों में पोषक तत्वों का स्थानांतरण किस ऊतक के द्वारा होता है, तो भाई फ्लोएम। तो पोषक तत्व क्या करता है, पोषक प्रदान करना मतलब फल को प्राप्त प्रदान करना, तो फलों का उत्पादन कौन करता है भाई, फ्लोएम ऊतक, ठीक है। उसके बाद से अगला प्रश्न देखेंगे, स्क्रीन पर है, मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका, जैसे कि मैंने अभी थोड़ा देर पहले बताया कि स्पर्म होता है, शुक्राणु होता है, ठीक है ना। उसके बाद से अगला प्रश्न है, मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है, तो अंडाणु है। मैंने बताया कि बड़ी कोशिका और लंबी कोशिका में अंतर होता है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। विश्व की सबसे छोटी कोशिका कौन सी है, तो माइकोप्लाज्मा। और दुनिया की सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है, शुतुरमुर्ग का अंडा। लो आ ही गया, विश्व की सबसे बड़ी कोशिका शुतुरमुर्ग का अंडा, मतलब यहाँ से क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक है ना। उसके बाद से है आहार नाल। आहार नाल को मुख्य तौर पर कितने वर्गों में बांटा गया है, तो भाई छः वर्गों में, ठीक है ना। आहार नाल को मान के चलिए मुख गुहिका, उसके बाद से आमाशय है, आमाशय के बाद मान के चलिए ग्रसिका, ठीक है ना। ग्रसिका के बाद सॉरी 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 देखिए देखिए सुनिए मैं बता रहा हूँ, सबसे पहले क्या हो गया, मुख गुहिका, मुख मुख में आप डालेंगे, उसके बाद से वो कहाँ जाएगा भोजन, उसके बाद से ग्रसिका में जाएगा, यानी ग्रसिका, ग्रसिका यानी ग्रास नली को कहते हैं। फिर उसके बाद से कहाँ जाएगा, आमाशय, उसके बाद से आमाशय से कहाँ जाएगा, छोटी आंत, छोटी आंत से बड़ी आंत, बड़ी आंत से माने क्या हो जाएगा, मलाशय में जाएगा और मलाशय से उत्सर्जन हो जाएगा। तो टोटल मिलाकर के छः वर्गों में बांटा गया है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। दांत कितने प्रकार के होते हैं भाई, चार प्रकार के होते हैं, ठीक है ना। कृंतक, रदनक, अब देखिए मैं यहीं पे बता दे रहा हूँ, ठीक है ना। कृंतक, रदनक, ठीक है ना, रदनक को क्या कहते हैं, भेदक भी कहते हैं, कृंतक, भेदक, ठीक है ना, अग्रचर्वणक, चर्वणक, ठीक है ना, ये चार प्रकार के होते हैं, ये बात ध्यान में रखिएगा। क्रमाकुंचन की घटना किसमें होती है, तो भाई ग्रास नली में होती है। जब भोजन हमारे मुख गुहिका से, ठीक है ना, ओएसोफेगस में जाता है, यानी कि ग्रास नली में जाता है, तो वहाँ पर वो क्या होता है ना, सिकुड़न फैलन की घटना होती है, जिसे हम लोग क्रमाकुंचन कहते हैं, और क्रमाकुंचन की घटना ग्रास नली में ही होता है, ठीक है। पित्तरस कैसा पदार्थ होता है भाई, तो ये क्षारीय होता है, ठीक है ना, क्षारीय होता है, ये बात ध्यान में रखिएगा, ठीक है ना। प्राणीसम पोषम जंतु के उदाहरण है अमीबा तथा पैरामीशियम हो सकता है, ठीक है ना। आहार नाल, सुनिएगा, आहार नाल की लंबाई कितनी होती है भाई, आठ से दस मीटर होती है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। और ये सुनिए, ये जो है ना मस्ट भी भी आई, ये पूछ भी सकते हैं, मस्ट भी भी आई, ठीक है ना, इसको ध्यान में जरूर रखिएगा। उसके बाद से यहाँ पर देखिएगा आमाशय का आकार कैसा होता है, आमाशय का आकार कैसा होता है भाई, जे आकार होता है, ठीक है ना। और सुनिए सुनिए सुनिए, यहाँ पर एक और क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक है ना, कि मान के चलिए इंटेस्टाइन को यानी आंत को आ, किस शेप में दिखाया गया है, तो सी में दिखाया गया है। तो ये बात ध्यान में रखिएगा कि सी में दिखाया गया है आंत को और जे में दिखाया गया है आपको आमाशय, ठीक है। उसके बाद अगला प्रश्न, आमाशय के जठर रस का निर्माण प्रतिदिन कितना लीटर होता है? तो भाई मान के चलिए कि तीन लीटर होता है। कितना लीटर होता है? तीन लीटर, यानी दो से तीन लीटर होता है, ठीक है ना। मनुष्य के मुख गुहा के अंदर कितनी जोड़ी लार ग्रंथि पाई जाती है? तो भाई तीन जोड़ी, ठीक है ना। उसके बाद से है छोटी आंत की लंबाई कितनी होती है? तो भाई साढ़े सात मीटर होती है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए छोटी आंत का आकार कैसा होता है भाई, तो सी आकार, जैसे मैंने बोला ना छोटी आंत तो बड़ी आंत तो नो प्रॉब्लम यार, आंत को सी से ही डिनोट किया गया है, ठीक है ना। अब आइए अगला प्रश्न देखते हैं, आहार नाल के किस भाग में काइम का निर्माण होता है? देखिए काइम और काइल होता है तो आमाशय में, और काइल का है समझिए तो बिल्कुल एकदम और पतला हो जाए, ठीक है ना। मान के चलिए कि जब भोजन पचता है तो काइम की अवस्था में आता है, यानी बोले तो लिक्विड में आता है, और लिक्विड से भी बहुत तरल पदार्थ में चला जाएगा, यानी बिल्कुल सॉल्यूशन बन जाएगा, एक तरल पदार्थ बन जाएगा, तो वो होता है आपका छोटी आंत में। आहार नाल के किस भाग में चाइल का निर्माण, देखना है काइम चाइल, वहीं बोलिए काइम चाइल, ठीक है ना। काइल भी इसको कभी कुछ लोग काइल भी बोलते हैं, बट नो प्रॉब्लम चाइल ही बोलिए। चाइल का निर्माण होता है छोटी आंत में, देखें यानी कि काइम के बाद चाइल का निर्माण किस में होता है? छोटी आंत में, ठीक है ना। ये बात ध्यान में रखिएगा। ग्रासिका की लंबाई कितनी होती है? तो भाई पच्चीस सेंटीमीटर, ठीक है ना, ग्रासिका की यानी दस इंच मान के चलिए, ठीक है। अच्छा, पायरुवेट के विखंडन से यह कार्बन डाइऑक्साइड जल तथा ऊर्जा देता है और यह क्रिया होती है किसमें? माइटोकॉन्ड्रिया में होती है, ठीक है। उसके बाद से अगला जो प्रश्न है, वैसे पौधे जो पोषण के लिए सड़ी गली चीज़ों पर आश्रित रहते हैं वे क्या कहलाते हैं भाई? मृतजीवी कहलाते हैं, पैरासाइट कहलाते हैं। अच्छा, आपको थोड़ा देर के लिए लग रहा होगा कि ये प्रिंटेड मटेरियल ना होकर के हाथ से लिखा हुआ है, बट आपको सही जानकारी के लिए बात बता दूं कि Gyapan Academy जो है ना ऑफलाइन क्लास चलाता है, जो कुछ स्पेशल बच्चों को, ठीक है ना, जो बच्चे बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट करते हैं कि सर आप लोग कम से कम एक घंटा पढ़ा दीजिए, तो हम लोग वैसे बच्चों को एक घंटा पढ़ा करके, ठीक है ना, बिहार टॉप कराने या अच्छा नंबर लाने में हम लोग काफ़ी जो है ना कि मतलब सही बताऊं तो हम लोग बहुत ही अच्छे ढंग से उन लोगों को मदद करते हैं और उन लोगों का बहुत ही अच्छा अंक आता है। यानी टोटल में यहाँ तक कि अभी रिकॉर्ड बन गया है कि Gyapan Academy ऑफलाइन ऑनलाइन से पढ़ने वाले बच्चों का चार सौ नब्बे प्लस ही रहा है हमेशा, ठीक है ना। तो ये बात ध्यान में रखिएगा। तो उन्हीं बच्चों से मैं ये तैयार करवाया हूँ, ठीक है ना। सोचिए जो मैं पढ़ाया हूँ वो चीज़ लिखते गया है और मान के चलिए कि उससे मैं मांग करके आप लोगों के बीच शेयर कर दे रहा हूँ, थोड़ा सा आप लोग भी ऑफलाइन का मज़ा ले लीजिए। देखिए नासिका वेसम यानी नज़ल कैविटी होता है कि दीवार टेढ़ी मेढ़ी घुमावदार प्लेट की तरह होती है जिसे कहते हैं क्या चीज़? कांची, ठीक है ना।
अब आइए अगला प्रश्न, मनुष्य में ट्रैकिया की लंबाई कितनी होती है? तो भाई ग्यारह सी एम होती है, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिएगा मनुष्य में ट्रेकिया का व्यास कितना होता है? तो भाई सोलह, ठीक है ना। अब आइए, किसका उपयोग कोशिका द्वारा ऊर्जा उत्पादन के लिए होता है? तो भाई ग्लूकोज के द्वारा, ठीक है ना। उसके बाद से अगला जो प्रश्न है वो मनुष्य के ट्रेकिया में पाए जाते हैं क्या जी? उपास्थि के बने अपूर्ण वलय, ठीक है ना। उसके बाद से यहाँ पर देखिए, श्वसन की क्रिया में खाद्य पदार्थ का क्या होता है? तो विखंडन होता है, ठीक है। उसके बाद से अगला जो प्रश्न है वो मानव हृदय में कितने चैम्बर होते हैं? तो भाई चार चैम्बर होते हैं, ठीक है ना। दायां निलय दायां अलिंद, ठीक है ना, बायां निलय बायां अलिंद, ठीक है ना। ये चार चैम्बर होते हैं, इस बात को ध्यान में रखिएगा। हमारे शरीर में कितने प्रकार की रुधिर वाहिकाएँ होती हैं? तो भाई दो प्रकार की, ठीक है ना। और उसको किससे डिनोट करते हैं हम लोग, माने किसे सूचित करते हैं? तो एक ब्लू से और एक रेडिश कलर से, ठीक है ना। अब देखिए, और जो दो प्रकार की वाहिकाएं होती हैं, एक में अशुद्ध ब्लड जाता है, एक में शुद्ध ब्लड जाता है। जिस रुधिर वाहिका में ऑक्सीजन नहीं होता है उसे कहते हैं महाशिरा, ठीक है ना। और जिस रुधिर वाहिका में ऑक्सीजन युक्त होता है यानी कि जो शुद्ध होता है वो धमनी होता है, ठीक है ना। अब आइए बात करते हैं चिकित्सकों के द्वारा हमारे शरीर की किस रुधिर वाहिका में इंजेक्शन दिया जाता है? तो भाई धमनी में दिया जाता है, ठीक है ना, जिसमें शुद्ध ब्लड होता है। रक्त का पीएच मान क्या होता है भाई? रक्त का पीएच मान सेवन पॉइंट फोर यानी कि लगभग लगभग, ठीक है ना, क्षारीय होता है, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिए बड़ी आंत की लंबाई कितनी होती है? तो डेढ़ मीटर होती है, ठीक है। अब अगला जो प्रश्न है वो थोड़ा सा देख लीजिए कि बड़ी आंत का कोलन कितने भागों में विभक्त होता है? तो भाई तीन भागों में, ठीक है ना, ऊपरीगामी, ठीक है ना, मान के चलिए अधोगामी और उसके बाद से पैरेलल हो जाता है, ठीक है ना। यहाँ पर देखिए, अब उसके बाद से यहाँ पर देखिए रेजिन किस पौधे का उत्सर्जी पदार्थ है? तो भाई चीड़, ठीक है ना। उसके बाद से है मानव शरीर में अपोहन का कार्य कौन कराता है? तो भाई नेफ्रॉन कराता है, जिसको वृक्क की छोटी इकाई बोलते हैं। तो ये जो था ये पूरे बायोलॉजी का फर्स्ट लेसन से जितना भी ऑब्जेक्टिव बन जाने वाला था, जितना माने जितना ऑब्जेक्टिव हो जाने वाला था, पूरा का पूरा ऑनलाइन के थ्रू आप सभी को जो है ना ये पूरा का पूरा वन लाइनर ऑब्जेक्टिव क्लियर करा दिया गया। अब इसके बावजूद भी हम इसी क्वेश्चन को या फिर नए क्वेश्चन को ऐड करके वैकल्पिक बनाएंगे, जिसमें क्वेश्चन तो रहेंगे लेकिन इसमें चार ऑप्शन रहेंगे, एक दो तीन और चार, जिसमें से आप एक को सही करेंगे, यानी दिए गए प्रश्न को पढ़ेंगे और एक को सही करेंगे। तो उम्मीद करते हैं कि ये सेशन बहुत ही ज़बरदस्त लगा होगा। आपका समय बचे इसलिए मैं ज़्यादा कुछ ना बकवास करते हुए इस सेशन को एंड करते हैं। और मैं अंत में यही कहना चाहूँगा कि आप अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अगर कुछ दुविधा या कोई मान के चलिए कोई कंफ्यूजन रह गया तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बोलिएगा, हम उस कमेंट बॉक्स में आपका सही जवाब दे पाएंगे। कुल मिला जुला करके कमेंट को खाली नहीं छोड़ना है। और फिर से अंत में यही कहना चाहूँगा कि अगर वीडियो को लाइक कर देंगे तो बहुत ही मेहरबानी होगी। आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करके जरूर जाइए और दोस्तों में शेयर कर दीजिए ताकि दोस्त भी आपका इसका फ़ायदा उठा सकें। आप लोग लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, तभी जा करके हम लोग जो है ना पूरा आप सभी क्लास टेंथ वाले विद्यार्थियों के लिए पूरे के पूरे टीचर जो हम लोग अभी एंट्रेंस लेवल की तैयारी करा रहे हैं वो थोड़ा सा छोड़ करके या उसको भी कराने के साथ साथ थोड़ा सा समय निकाल देंगे आप लोगों के लिए, तो आप लोगों के लिए बहुत भला हो जाएगा। तो आप लोग वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।